Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 21 अगस्त 2021 के Dainik Jagran के राष्ट्रीय संस्करण को आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे मेन हेडिंग फिर से तालिबान की दुनिया के सामने आया तालिबान का असली चेहरा। कंधार और हेरात में भारतीय वाणिज्यिक दूतावासों पर भोला, बोला धावा और अहम दस्तावेज और कई वाहन उठा ले गए तालिबानी आतंकवादी। अफगानिस्तान पर जबरिया कब्जा कर जमाने वाले तालिबान का असली चेहरा धीरे धीरे सामने आने लगा है। तालिबान आतंकियों ने कंधार और हेरात में भारत के वाणिज्यिक दूतावासों पर धावा बोला है और वहां से अहम दस्तावेज एवं कई वाहन भी ले गए हैं। भारत ने इन दूतावासों से पहले ही अपने स्टाफ को निकाल लिया है। कई और देशों के दूतावासों की तलाशी लेने की बात सामने आ रही है। यही नहीं, आतंकियों ने अल्पसंख्यक हजारा समुदाय के नौ लोगों की भी हत्या कर दी है। इनमें से तीन लोगों को तो घोर यातनाएं देकर मारा गया है। तालिबान के प्रवक्ता सुहैल शाहीन ने दो दिन पहले ही कहा था कि किसी भी देश के दूतावास या उसके कर्मचारियों को निशाना नहीं बनाया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान ने भारत के पास संदेश भी भिजवाया था कि वह अपने दूतावास को बंद न करे। तालिबान पर कब्जे के दो दिन तालिबान पर कब्जे के दो दिन बाद पहले कॉन्फ्रेंस में, यानी कि यहाँ पर अफगानिस्तान लिखना चाहिए, अफगानिस्तान पर कब्जे के दो दिन बाद पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में तालिबान ने दुनिया की नज़रों में अपनी छवि जो बदलने की पेशकश करने की कोशिश की थी, महिलाओं को शिक्षा और काम करने का अधिकार देने व किसी के खिलाफ भी बदले की भावना से काम नहीं करने का भरोसा दिलाया था, वो सिर्फ और सिर्फ दिखावा था। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। बच्चों के लिए देश को मिली पहली कोरोना रोधी वैक्सीन। देश को बच्चों के लिए पहली कोरोना रोधी वैक्सीन मिल गई है। भारत के दवा महानियंत्रक यानी डीसीजीआई के जायज सॉरी जायडस कैंडिला की तीन डोज वाली कोरोना रोधी जायकोव डी वैक्सीन के इमरजेंसी इस्तेमाल को मंजूरी दे दी गई है। यह 12 साल के बच्चों से लेकर बड़ों को भी लगाई जाएगी। भारत सरकार के जैव प्रौद्योगिकी विभाग ने शुक्रवार को कहा कि इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी मिलने के साथ ही यह पहली वैक्सीन होगी जो 12 से 18 वर्ष आयु के बच्चों एवं किशोरों को लगाई जाएगी। देश में अभी तक जो वैक्सीन लगाई जा रही है वह 18 साल से अधिक उम्र के लोगों के लिए है। इसके अलावा ये सभी दो डोज वाली वैक्सीन है, जबकि जायकोव डी तीन डोज की डीबीटी ने बताया कि दुनिया की पहली डीएनए आधारित वैक्सीन है। अभी तक जितनी भी वैक्सीन है वह एमआरएनए आधारित है। हालांकि दोनों ही वैक्सीन एक ही काम करती है। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है स्टेट न्यूज़ की उड़ीसा ने लागू की स्मार्ट हेल्थ कार्ड योजना। ओडिशा सरकार ने बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना का दायरा बढ़ाने, बढ़ाते हुए राज्य में स्मार्ट स्वास्थ्य कार्ड योजना लागू की है। इस योजना से अब राज्य के छियानवे दशमलव पाँच लाख परिवारों के साढ़े तीन करोड़ लोगों का पाँच लाख रुपए तक का निःशुल्क इलाज हो सकेगा। 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस समारोह में इसकी घोषणा करने के बाद मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने गुरुवार को राज्य के सुदूर व आदिवासी बहुल इलाके मलकानगिरी में से इस योजना की शुरुआत की। मुख्यमंत्री ने यहां अपने हाथों से इस योजना के तहत सुकरी घांगड़ा माझी को पहला स्मार्ट हेल्थ कार्ड दिया है। स्मार्ट कार्ड योजना में पुरुषों को पाँच लाख तथा महिलाओं को दस लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा देने की व्यवस्था सरकार की तरफ से की गई है। मलकानगिरी में योजना की शुरुआत करते हुए मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने कहा कि इस योजना का लाभ राज्य की बहुत बड़ी आबादी को मिलेगा, खासकर गरीब को पैसे के अभाव में इलाज के लिए भटकना नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट न्यूज, नेतृत्व के अभाव में चरमराया, चरमरा गया अफगान सेना का ढांचा। तकरीबन एक पखवाड़े पहले अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा था कि अफगानिस्तान की सेना काफ़ी सक्षम है और उनकी योजना उसे उन्हें और मदद करने की है, लेकिन उनके बयान के बाद से तालिबान का आक्रमण और तेजी से बढ़ा और किसी भी शहर में अफगानिस्तान की सेना सही तरीके से तालिबान का मुकाबला नहीं कर सकी। काबुल से लौटे भारतीय सुरक्षा एजेंसी से जुड़े जानकार बता रहे हैं कि अफगानिस्तान सेना को पिछले कुछ महीनों से अमेरिका व दूसरे पश्चिमी देशों से मदद मिलनी लगभग बंद हो गई थी। कोरोना महामारी के बाद अफगानिस्तान की खस्ता माली हालत की वजह से वहां के सुरक्षा बलों व स्थानीय पुलिस को समय से वेतन भी नहीं मिल रहा था। ऐसे में उनका मनोबल काफी गिरा हुआ था। Dainik Jagran ने इस बारे में काबुल में तैनात भारतीय सुरक्षा एजेंसी के कुछ लोगों से बात की है। उनका कहना था कि अफगानिस्तान के सुरक्षा बलों को एक आधुनिक व प्रोफेशनल बल बनाने की कोशिश 17 से 18 वर्ष पहले शुरू की गई थी, जो हाल के वर्षों में काफी धीमी पड़ गई थी।
नेक्स्ट न्यूज़, फिलहाल काबुल एयरपोर्ट पर अपने नियंत्रण को बनाए रखेगा नाटो। अमेरिका के नेतृत्व वाले सैन्य गठबंधन नाटो यानी कि उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन काबुल एयरपोर्ट को अपने कब्जे में बनाए रखना चाहता है। सदस्य देशों के विदेश मंत्रियों ने वर्चुअल मीटिंग में इस आशय का फैसला किया है। काबुल पर तालिबान के कब्जे के बाद अभी तक नाटो देश के 18,000 से ज़्यादा नागरिक वहां से बाहर निकाले जा चुके हैं। इससे कई गुना ज़्यादा विदेशी नागरिक अभी काबुल और बड़े शहरों में मौजूद हैं। अमेरिका को भी नहीं पता कि अभी उसके कितने नागरिक अफगानिस्तान में मौजूद हैं। नाटो ने तालिबान से विदेशी नागरिकों की सुरक्षित वापसी में सहयोग देने का अनुरोध किया है। अफगानिस्तान के पिचानवे प्रतिशत इलाकों पर कब्जा करने के बाद तालिबान ने देश की जमीनी सीमाओं से आवाजाही पर रोक लगा दी है। इसलिए देश से बाहर जाने के लिए काबुल हवाई अड्डा ही एकमात्र जरिया बचा है। इस हवाई अड्डे पर अमेरिका, ब्रिटेन और तुर्की के सैनिकों का नियंत्रण है। इसमें सर्वाधिक अट्ठावन सौ सैनिक अमेरिका के हैं। नाटो के महासचिव जेंस स्टोल्टेनबर्ग ने काबुल हवाई अड्डे पर कब्जा बनाए रखने के लिए तीन दिनों का यानी कि तीन देशों का शुक्रिया अदा किया है। हवाई अड्डे के बाहर पूरे काबुल पर तालिबान का नियंत्रण है। अमेरिका में फेसबुक पर नए सिरे से दायर किया गया एंटी ट्रस्ट केस। अमेरिका में दिग्गज टेक कंपनी फेसबुक की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। देश के संघीय व्यापार आयोग ने इस कंपनी को घेरने के लिए नए सिरे से एंटी ट्रस्ट केस दायर किया है। इसमें मजबूती के साथ लगाए गए आरोपों में कहा गया है कि कंपनी ने अपने दबदबे को बनाए रखने के लिए अवैध तरीके से प्रतिस्पर्धा को कुचलने का काम किया है। हालांकि एक न्यायाधीश ने इसी तरह के एक मामले में दो माह पहले यह कहते हुए खारिज कर दिया था कि सरकार ने पर्याप्त साक्ष्य मुहैया नहीं कराए थे। अब आयोग ने नए सिरे से मुकदमा किया है। Next page, editorial page. Editorial page में पहला आर्टिकल है स्व के साथ राज्य की अभिव्यक्ति। देखिए ये पॉलिटिकल आर्टिकल है और इसे लिखा है भाजपा के, आप कह सकते हैं कि राष्ट्रीय महासचिव हैं, राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं सुधांशु त्रिवेदी। तो ये एक पॉलिटिकल आर्टिकल है और इसमें इन्होंने अपनी पार्टी और अपनी जो इनकी पार्टी की सरकार है उसकी जो अच्छे कार्य हैं उनके बारे में बताने, बताया है। तो ये एक तरफा आर्टिकल है, इसे डिस्कस नहीं करेंगे।
दूसरा है भावनाओं के बहाव में न बने कानून, और ये आर्टिकल लिखा है समाजशास्त्र की प्रोफेसर रितु सारस्वत द्वारा, डॉक्टर रितु सारस्वत द्वारा। पिछले दिनों देश के दो राज्यों की अदालतों के दो अलग-अलग निर्णयों ने विवाह दुष्कर्म के मुद्दे पर बहस को पुनः छेड़ दिया है। इस बहस की शुरुआत निर्भया कांड के बाद justice J S Verma committee की वैवाहिक दुष्कर्म को आपराधिक बनाने की सिफारिश से शुरू हुई थी। एक ओर मुंबई की अदालत ने पत्नी की इच्छा के विरुद्ध उसके दैहिक संबंध बनाने को अपराध नहीं माना, दूसरी ओर केरल उच्च न्यायालय ने इसके इतर विवाह विच्छेद के संबंध में दिए गए अपने निर्णय में कहा कि पत्नी के शरीर को पति द्वारा अपनी संपत्ति समझना और उसकी इच्छा के विरुद्ध संबंध स्थापित करना वैवाहिक दुष्कर्म है। उसके यह भी, उसने यह भी टिप्पणी की है कि अब समय आ गया है कि देश में विवाह कानून फिर से बनाया जाए। गौरतलब है कि जुलाई 2019 में उच्चतम न्यायालय ने दाम्पत्य जीवन में दुष्कर्म के प्रति प्राथमिकती, प्राथमिक, प्राथमिक दर्ज करने और इसे तलाक का एक आधार बनाने का केंद्र को निर्देश देने के लिए दायर याचिका पर विचार करने से इनकार कर दिया है। पिछले कुछ वर्ष में दिल्ली उच्च न्यायालय में वैवाहिक दुष्कर्म को आपराधिक बनाने संबंधी जनहित याचिकाओं के संदर्भ में केंद्र ने अपना पक्ष रखते हुए कहा कि अगर ऐसा किया जाता है तो विवाह संस्था ढह जाएंगी। केंद्र की इस दलील को स्त्री विरोधी और पुरुषात्मक व्यवस्था का पोषण करने वाला कहा गया है, परंतु सिर्फ यह मान लेना उचित नहीं है कि जब तमाम देश वैवाहिक दुष्कर्म को अपराध की श्रेणी में सम्मिलित कर सकते हैं तो फिर भारत क्यों नहीं। वैवाहिक दुष्कर्म को आपराधिक कानून से पूर्व एक गहन सामाजिक शोध की आवश्यकता है। इस दिशा में सिर्फ भावनाओं के वशीभूत होकर आगे बढ़ना खतरनाक हो सकता है। इसमें किंचित भी संदेह नहीं कि स्त्री का उसकी देह पर एकाधिकार है और इस एकाधिकार पर कुठाराघात करने का अधिकार किसी को भी नहीं है, फिर चाहे वो पति ही क्यों ना हो। आगे आर्टिकल में बताया गया, पूर्वाग्रहों से ग्रसित कोई भी समाज समानता के धरातल पर खड़ा नहीं हो सकता। यह ध्यान रहे कि न्यायालय के समक्ष ऐसे कई मामले आए हैं जहां मायके पक्ष के दबाव में महिलाओं ने पतियों के विरुद्ध चार सौ अंठानवे ए के मिथ्या आरोप लगाकर प्रताड़ित किया है। वैवाहिक दुष्कर्म के संबंध में अगर पत्नी मिथ्या आरोप लगाती है तो क्या पुरुष के लिए कोई दरवाजा ऐसा खुला होगा जहां वह अपना पक्ष रख सके? इस प्रश्न के पीछे महिलाओं के संरक्षण के लिए पूर्व में बना घरेलू हिंसा से संरक्षण कानून है जो एक तरफा दृष्टिकोण रखता है। जिन देश में वैवाहिक दुष्कर्म को आपराधिक माना जाता है, उन्हीं देश में यह भी माना जाता है कि पुरुष भी अपनी पत्नी या महिला मित्र के द्वारा घरेलू हिंसा के शिकार होते हैं और इसलिए उन्हें भी महिलाओं के समान घरेलू हिंसा में हिंसा से संरक्षण प्राप्त है। इसके विपरीत भारतीय कानून व्यवस्था पुरुषों को उनके विरुद्ध किसी भी प्रकार की घरेलू हिंसा से संरक्षण नहीं देती। इस विचार से कि स्त्री ही सदैव शोषित होती है और पुरुष सदैव शोषक, ऐसी विचार भूमि तैयार हो रही है जहां पुरुष इस डर से विवाह करने से बचने लगे हैं कि महिलाओं के हितों का संरक्षण करने वाली व्यवस्थाओं के उनके हितों को विस्मृत कर दिया है। नेक्स्ट आर्टिकल है रिक्त पद भरने की तैयारी। एक ऐसे समय जब नौकरियों का सवाल सिर उठाए हुए है, तब यह सूचना राहत देने वाली है कि केंद्र सरकार रिक्त पदों को भरने की तैयारी कर रही है। एक अनुमान के मुताबिक अकेले केंद्र सरकार में लाखों पद रिक्त हैं, चूंकि इनमें करीब पचास हजार पद वे हैं जो एक लंबे अरसे से रिक्त हैं। इसलिए समय समय पर यह सवाल उठता रहा है कि आखिर इन बैकलॉग पदों पर भर्ती करने में इतनी देरी क्यों हो रही है। यह अच्छी बात है कि सामाजिक न्याय एवं अधिकारिक मंत्रालय को यह जिम्मेदारी दी गई है, वह ओबीसी आरक्षण के तहत आने वाले बैकलॉग पदों को भी भरने की में निगरानी करे, लेकिन उसे यह सुनिश्चित करना होगा कि इस लंबित काम में और देरी न होने पाए। यह अपेक्षा इसलिए क्योंकि एक अरसे से यह देखने में आ रहा है कि एक ओर ओबीसी आरक्षण की वकालत की जाती है और दूसरी ओर इस वर्ग के लिए आरक्षित पदों को समय रहते भरने में हिला हवाली की जाती है। आमतौर पर ऐसा दिखावे ऐसा दिखावे की राजनीति के तहत होता है। इस राजनीति के तहत ऐसे दावे तो खूब किए जाते हैं कि सरकार ओबीसी के हितों के प्रति प्रतिबद्ध है, लेकिन यह प्रतिबद्धता तब नजर नहीं आती जब ओबीसी कोटे के रिक्त पदों को भरने की बारी आती है। नेक्स्ट न्यूज़ है बिजनेस पेज से, और बिजनेस पेज में पहली न्यूज़ है चिप निर्माण को मदद देगी सरकार। पिछले कुछ समय से ऑटोमोबाइल उद्योग अपने उत्पादन में कटौती कर रहा है क्योंकि कंपनियों के पास चिप नहीं है। चिप के लिए भारत पूरी तरह से आयात पर निर्भर करता है। यह निर्भरता खत्म करने के लिए सरकार पूरा जोर लगा रही है। गुरुवार को उद्योग जगत के साथ बैठक में वाणिज्यिक व उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि सरकार देश में सेमीकंडक्टर उद्योग के विकास के लिए काफी प्रयास कर रही है और सेक्टर को पूरी मदद करने के लिए भी प्रतिबद्ध है। हालांकि विशेषज्ञों का मानना है कि भारत में चिप निर्माण शुरू होने में कम से कम तीन से चार वर्ष लग जाएंगे। मंत्रालय सूत्रों के मुताबिक इस साल के अंत तक भारत में चिप निर्माण के लिए सरकार अलग से स्कीम लाने की तैयारी में है। इसके तहत प्लांट लगाने वाली कंपनियों को नकदी मदद की पेशकश की जा सकती है। हाल ही में टाटा ग्रुप ने कहा है कि वे भारत में चिप बनाने की योजना बना रहे हैं। कोरोना की वजह से दुनिया भर में लैपटॉप और मोबाइल फ़ोन की मांग तो खूब बढ़ी है, लेकिन उत्पादन नहीं बढ़ा है। आरबीआई से लेनी होगी बीमा कंपनी में एफडीआई की मंजूरी। किसी निजी बैंक द्वारा प्रवर्तित बीमा कंपनी में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के आवेदनों को भारतीय रिजर्व बैंक और बीमा नियामक प्राधिकरण इरडा द्वारा मंजूरी दी जाएगी। इसका मकसद यह सुनिश्चित करना है कि एफडीआई की चौहत्तर फीसदी सीमा का उल्लंघन नहीं हुआ है। वित्त मंत्रालय की अधिसूचना के मुताबिक फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट नियम 2019 में संशोधन कर ये बदलाव किए गए हैं। इन नियमों को फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट यानी कि नॉन डेट इंस्ट्रूमेंट द्वारा संशोधन नियम 2021 कहा जा सकता है। इस वर्ष मार्च में संसद ने एक बिल पास कर बीमा क्षेत्र में एफडीआई की सीमा उनचास से बढ़ाकर चौहत्तर फीसदी कर दी थी। इसकी वजह से देश में पिछले पाँच वर्षों के दौरान छब्बीस हजार करोड़ का विदेश पूंजी प्रवाह हुआ। बीमा क्षेत्र में ज्वाइंट वेंचर या सब्सिडरी वाले प्राइवेट बैंकों में एफडीआई के लिए आवेदन रिजर्व बैंक के पास विचार के लिए भेजा जा सकता है, जो इरडा के साथ परामर्श कर इस पर विचार करेगा। नेक्स्ट न्यूज़ है स्पोर्ट्स पेज से कि पैरा ओलंपिक में लगभग पंद्रह पदक जीत सकता है भारत। टोक्यो ओलंपिक में भारतीय दल के प्रमुख गुरशरण सिंह का मानना है कि भारत इन खेलों में अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करके पाँच स्वर्ण समेत कम से कम पंद्रह पदक जीत सकता है। भारत ने नौ खेलों के लिए चौवन पैरा एथलीटों का दल भेजा है, जो अब तक इन खेलों में सबसे बड़ा भारतीय दल है। भारतीय पैरा खिलाड़ी तीरंदाजी, एथलेटिक्स, बैडमिंटन, कैनोइंग, निशानेबाजी, तैराकी, पावर लिफ्टिंग, टेबल टेनिस और ताइक्वांडो में भाग लेंगे। भारतीय पैरालंपिक समिति के महासचिव सचिव सिंह ने कहा, मुझे पूरा यकीन है कि ये हमारे सर्वश्रेष्ठ पैरालंपिक खेल होंगे। हमारे पैरा एथलेटिक ने काफ़ी मेहनत की है और उसका नतीजा अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट में मिल रहा है। तो ये आज का 21 अगस्त 2021 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।